दोस्तों, जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह ED का दुरुपयोग करते हैं, वो खबरें आप आए दिन सुनते हैं। जिस तरीके से जहां पर चुनाव होता है उससे कुछ महीने पहले ही ED एक्टिव हो जाती है और विपक्ष के नेताओं पर धड़ाधड़ कार्रवाई की जाती है। जब नतीजे आते हैं तो वहां पर सरकार भाजपा की बन जाती है और अगर जहां पर कांटे की टक्कर होती है तो ईवीएम के जरिए से भारतीय जनता पार्टी खेल कर देती है। जहां पर यह खेल नहीं हो पाता है वहां पर ऑपरेशन लोटस के जरिए से यानी ED के अधिकारियों से कार्रवाई कराकर विपक्ष के नेताओं को डरा धमकाकर वहां पर सरकार गिरा दी जाती है। यानी सत्ता का पूरी तरीके से आनंद लेने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह ED के जरिए से पूरी तरीके से विपक्ष को डराने का काम कर रहे हैं। लेकिन अब Supreme Court सख्त हो चुका है, ED को जबरदस्त फटकार लगाई है। जिस तरीके से ED की कार्रवाई है कि नेताओं पर कार्रवाई तो की जाती है लेकिन दोष साबित नहीं हो पा रहा है। Supreme Court ने जबरदस्त ED के अधिकारियों को फटकार लगाई है कि आपने लोगों के ऊपर केस तो दर्ज कर लिया लेकिन आपके पास कोई भी सबूत नहीं है। तो ये कहीं ना कहीं एक चिंता का विषय है कि जिस तरीके से ED की कार्रवाई सिर्फ और सिर्फ विपक्ष के नेताओं पर देखने को मिल रही है। 2014 से 2023 तक 121 ऐसी बड़ी कार्रवाई है जो ED ने सिर्फ और सिर्फ विपक्ष के नेताओं पर करी है, लेकिन कुछ ही मामलों में सबूत इकट्ठा करके कोर्ट को दिखा पाई है। आप अंदाजा लगाइए कि ED के जरिए से क्या खेल खेला जा रहा है। साहेब अब पूरी तरीके से ED का इस्तेमाल करके चुनाव को जीतने की कोशिश कर रहे हैं और विपक्ष के नेताओं को डराने और धमकाने का काम कर रहे हैं। जिस तरीके से लगातार विपक्ष के सवाल उठाता रहा है कि ED का दुरुपयोग इन 11 सालों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बहुत ज्यादा कर दिया है और सिर्फ और सिर्फ फर्जी केसों में नेताओं को फंसा दिया जाता है, ED कार्रवाई कर देती है, जेल में डाल दिया जाता है। कई सालों तक जेल में रहने के बावजूद भी ED के पास कोई सबूत नहीं मिल पाता है। पहले हम चर्चा करते हैं कि आखिर Supreme Court कितना सख्त हुआ है और ED को क्या फटकार लगाई गई है। पहले हेडलाइन देखते हैं। Supreme Court ने ED की इतनी घोर बेइज्जती क्यों की? कांग्रेस राज में एक भी नहीं और bjp शासन में 40 केस में ही दोषी। ED के चाल चलन तथा काम से खफा है Supreme Court, लगा दी डांट। तो Supreme Court ने ED की घोर बेइज्जती कर दी है कि जिस तरीके से ED की कार्रवाई विपक्ष के नेताओं पर देखने को तो मिलती है, लेकिन भाजपा के नेताओं पर एक ही भी कार्रवाई आपको देखने को नहीं मिलेगी। कि जिस तरीके से नेताओं को डरा धमकाकर अपने पाले में लिया जाता है और वही नेता जब विपक्ष में होते हैं तो खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंचों से कहते हैं कि चक्की पिसिंग चक्की पिसिंग, लेकिन जब उनके साथ आ जाते हैं तो सारे आरोप धुल जाते हैं, पूरी तरीके से क्लीन चिट दे दी जाती है। अब देखिए खबर आपके स्क्रीन पर है। Supreme Court ने एक मामले में प्रवर्तन निदेशालय यानी कि ED को एक बार फिर जमकर खरी खरी सुना दी है। Supreme Court के जज जस्टिस उज्जवल भुइयां ने ED की दोष सिद्धि दर कम होने पर चिंता जताते हुए कहा कि अगर आरोपी को दोषी नहीं ठहराया जाता तो क्या होगा? मुकदमे के लिए किसी को कब तक इंतजार करना पड़ सकता है? पश्चिम बंगाल के पूर्व शिक्षा मंत्री पार्थ चटर्जी की जमानत अर्जी पर यह सुनवाई करते हुए जस्टिस उज्जवल भुइयां और जस्टिस सूर्यकांत की पीठ ने ED की गिरफ्तारी पर सवाल उठाया है। अब देखिए कि किस तरीके से वहां के शिक्षा मंत्री को पहले आरोप लगाया गया, उसके बाद ED गिरफ्तार कर लेती है। दो साल तक ED के पास कोई भी सबूत नहीं है। अब जब जस्टिस उज्जवल भुइयां और जस्टिस सूर्यकांत ने पूछा कि आपके पास सबूत क्या है, तो ED के पास कोई जवाब नहीं था। आप अंदाजा लगाइए कि किस तरीके से आरोप ही लगाकर जेल में डाल दिया जाता है, लेकिन दो साल तक कोई भी सुनवाई नहीं और कोई भी सबूत ED इकट्ठा नहीं कर पाई। देखिए, मनी लॉन्ड्रिंग मामले में दो साल से जेल में बंद चटर्जी की अर्जी पर सुनवाई करते हुए कोर्ट ने अरसे तक बिना मुकदमा चलाए हिरासत में रखने पर यह अहम टिप्पणियां की हैं। अब जब Supreme Court ने ED को खरी-खोटी सुना दी है तो हम जानते हैं कि 2014 से लेकर 2024 तक ED ने कितने लोगों को गिरफ्तार किया और कितने में दोष साबित हो पाया है और उसका स्ट्राइक रेट क्या है, ताकि ये अंदाजा हो जाए कि आखिर ED की कार्रवाई कितनी सही होती है और कितनी गलत होती है। देखिए, पीएमएलए के तहत पांच हजार दो सौ सत्तानवे केस दर्ज, 40 में ही दोषी करार। केंद्र सरकार ने इसी साल 6 अगस्त को लोकसभा में यह जानकारी दी थी कि पीएमएलए के तहत 2014 से 2024 तक कुल पांच हजार दो सौ सत्तानवे मामले दर्ज किए गए, जबकि केवल 40 मामलों में सजा हुई और 3 बरी हो गए। और ये जानकारी उस वक्त सरकार ने दी जब ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के प्रेसिडेंट असदुद्दीन ओवैसी ने सवाल पूछा कि आखिर जो ED की कार्रवाई हो रही है, विपक्ष के नेताओं को घेरा जा रहा है, उनको जेल में डाला जा रहा है, आखिर उसकी सच्चाई क्या है, कितने मामलों में दोष सिद्ध हुआ है, यह भी जरा बताने का काम करिए। तो सरकार ने साफ तौर पर बताया कि 40 में ही दोषी करार हुए हैं, 3 को बरी कर दिया गया है। 5000 से ज्यादा केस दर्ज हुए हैं, सिर्फ 40 में दोषी करार। आप अंदाजा लगाइए कि ED के जरिए से साहेब क्या खेल खेल रहे हैं, अपने मित्र को बचाने की पूरी कोशिश करते हैं, वहां पर ED की एक भी कार्रवाई नहीं हुई। यूएस से गिरफ्तारी का वारंट जारी है, लेकिन देश में सदन में चर्चा तक नहीं हो पा रही है। तो आप अंदाजा लगाइए कि ED के जरिए से साहेब कब तक ये लुका छिपी का खेल खेलते रहेंगे कि ED का इस्तेमाल करके किसी राज्य की सरकार को गिरा दिया जाता है, जनमत को लूटा जा रहा है और जो जनता ने अपना फैसला सुनाया है उसको पैसों के दम पर खरीदा जा रहा है। ये तमाम आरोप विपक्ष लगाता रहा है। और महाराष्ट्र में जिस तरीके से खेल आपने देखा था कि किस तरीके से उद्धव ठाकरे की सरकार गिराई गई और साफ तौर पर वहां पर पैसे की लेन देन का मामला भी सामने आया था। आप अंदाजा लगाइए, वही अजीत पवार जो विपक्ष में थे तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चक्की पिसिंग चक्की पिसिंग करते थे, लेकिन जब उनके साथ सरकार में आ गए तो सारे आरोपों से उनको बरी कर दिया गया। अब इस पर भी नजर डाल लेते हैं कि 2014 से लेकर 2024 तक जो राजनेताओं पर कार्रवाई हुई है उनमें से कितने विपक्ष के हैं और कितने भारतीय जनता पार्टी के हैं। यहीं पर ED की कार्रवाई पर आप पूरी तरीके से समझ जाएंगे कि आखिर कार्रवाई कैसे हो रही है, क्या कार्रवाई ठीक होती है या गलत होती है। एनडीए के दौर में ED के निशाने पर विपक्षी नेता। साल 2014 से 2022 के बीच 121 बड़े राजनेताओं से जुड़े मामलों की जांच ED कर रही है। इनमें से 115 नेता विपक्षी पार्टियों से हैं, यानी कि 95% फीसदी मामले विपक्षी नेताओं के खिलाफ हैं। वहीं यूपीए के 2004 से लेकर 2014 तक 10 सालों में 26 नेताओं की जांच ED ने की थी। इनमें से 14 नेता विपक्षी पार्टी के थे और बाकी सत्ता पक्ष के थे। लेकिन एनडीए के 10 साल में 115 विपक्ष के हैं और सिर्फ चंद ही सत्ता पक्ष के हैं। 121 नेताओं पर कार्रवाई ED कर रही है, उनमें से 115 विपक्ष के हैं। तो आप अंदाजा लगाइए कि ED का किस तरीके से खेल चल रहा है और इसका इस्तेमाल कैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह कर रहे हैं। देखिए, ED की कन्विक्शन रेट इतना कम क्यों है, कहां चूक होती है? किसी भी जांच एजेंसी को जब राजनीतिक रूप से इस्तेमाल किया जाता है तो जाहिर है कि इसमें सबूतों का अभाव होगा। मीडिया ट्रायल में भले ही एजेंसी को बढ़त मिल जाए, मगर कोर्ट में आकर उसके दावे कई बार फुस हो जाते हैं। केस को लेकर दो चीजें अहम होनी चाहिए। पहली तो केस में स्टैब्लिश करने के लिए मजबूत साक्ष्य होना चाहिए। दूसरा यह कि कोर्ट में अपनी जांच को सही तरीके से पेश करना। कई बार एजेंसियों के मामले में कोर्ट में आकर दम तोड़ देते हैं और उन्हें शर्मसार होना पड़ता है। यही वजह है कि उनकी दोषी ठहराने की दर बेहद कम होती चली जा रही है। कोर्ट ने ED को जबरदस्त खरी-खोटी सुनाई है और जबरदस्त फटकार लगाई है। जिस तरीके से ED किसी को गवाह बनाती है लेकिन वो गवाह कुछ दिन बाद मुकर जाता है, अब कोर्ट ने इस पर भी जबरदस्त तरीके से ED की लताड़ लगाई है। Supreme court ने ED से कुछ गवाहों के बयानों और हलफनामों को मौखिक साक्ष्य माना है और कहा है कि ऐसे मौखिक साक्ष्य भगवान भरोसे होते हैं। कल को गवाह अपने बयान पर कायम रहेगा या मुकर जाएगा, ऐसे में आपको पहले साइंटिफिक जांच करनी चाहिए। देखिए, Supreme court ने कहा कि सबूतों पर ध्यान दें। Supreme court ने मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में कम सजा दर का हवाला देते हुए ED से कहा कि आप अपने सबूतों पर पूरी तरीके से ध्यान दें। मनी लॉन्ड्रिंग के आरोपी छत्तीसगढ़ के एक व्यवसायी की जमानत याचिका पर सुनवाई करते हुए जस्टिस सूर्यकांत, दीपांकर दत्ता और उज्जवल भुइयां की पीठ ने कहा कि सजा की दर बढ़ाने के लिए ED को वैज्ञानिक जांच करनी चाहिए। तो दोस्तों, पूरी तरीके से ED की कार्रवाई कोर्ट पहुंचते ही फंस जाती है और वहां पर पूरी तरीके से भांडाफोड़ हो जाता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह किस तरीके से ED का दुरुपयोग करके नेताओं को डराने और धमकाने का काम कर रहे हैं और राज्य की सरकार गिराने का काम भी किया जा रहा है। कि जिस तरीके से अब Supreme Court ने कई मामलों में ED की जबरदस्त फटकार लगाई है, CJI Sanjiv Khanna के आने के बाद से ही ED के अधिकारियों को Supreme Court की तरफ से जबरदस्त फटकार लगाई जा रही है। क्या जिस तरीके से डीवाई चंद्रचूड़ के समय में ED बेलगाम हो चुकी थी और कार्रवाई विपक्ष के नेताओं पर देखने को मिलती थी, विपक्ष के नेता Supreme Court पहुंचते थे लेकिन मामले की सुनवाई नहीं हो पा रही थी। लेकिन अब जब chief justice of India D Y Chandrachud की जगह CJI Sanjiv Khanna आ चुके हैं, तब ED को जबरदस्त लताड़ लगाई जा रही है और खरी खोटी भी Supreme Court सुना रहा है। दोस्तों, इस पूरे मामले पर आप क्या सोचते हैं कि जिस तरीके से ED की कार्रवाई करके राजनेताओं को डराने और धमकाने का काम किया जा रहा है, और मैंने आपको बताया, और जैसे कि मैंने आपको बताया कि 10 सालों में 121 कार्रवाई में 115 विपक्ष के नेता हैं और चंद ही सत्ता पक्ष के नेता हैं, लेकिन चंद ही में आरोपी भी साबित हुए हैं, दोष सिद्ध हुआ है, बाकी सब मामले अभी तक अटके हुए हैं। आपकी क्या राय, कमेंट बॉक्स अपनी राय जरूर दें और ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए देशनीति। धन्यवाद।